बिहार सरकार ने बिहार में जातिगत जनगणना के बाद से जो विशेष जातियों को आरक्षण का प्रावधान पहले दिया गया था, उसमें बढ़ोतरी की गई है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पहले 60 प्रतिशत सीटें रिजर्व होती थी, जिसमें 50 प्रतिशत कैटेगरी के हिसाब से और 10 प्रतिशत आर्थिक रूप से कमजोर के हिसाब से, यानी ईडब्ल्यूएस के लिए। अब इसका दायरा बढ़ाते हुए पैंसठ प्रतिशत सीटों को जाति के आधार पर आरक्षित कर दिया गया है और 10 प्रतिशत ई को मिला दिया जाए तो लगभग पचहत्तर प्रतिशत सीटें रिजर्व हो चुकी हैं। बाकी की जो 25 प्रतिशत सीटें बचेंगी वो ओपन रहेंगी, जिसमें अदर स्टेट के कैंडिडेट फाइट करेंगे, बिहार के अनरिजर्व के कैंडिडेट फाइट करेंगे और बिहार के मेरिटोरियस जिनका मेरिट अनरिजर्व यानी ओपन के बराबर होगा या फिर उससे ज़्यादा होगा तो वो ओपन पर फाइट करेंगे। अब पहले टीआरई वन में जो 40 प्रतिशत सीटें खाली रहती थी, अब जातिगत जनगणना के बाद से जो आरक्षण का नया प्रावधान आया है, क्या टीआरई टू में इसे लागू किया जाएगा? क्या टीआरई टू में पचहत्तर प्रतिशत सीटें रिजर्व हो गई हैं, केवल पच्चीस प्रतिशत सीटें ओपन है? इसको लेकर के लगातार आप लोग के कमेंट के माध्यम से प्रश्न आ रहे हैं, अंत तक जरूर जुड़े रहेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इसके संबंध में स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, पहले की अधिसूचनाओं पर नहीं पड़ेगा असर, बिहार में नई आरक्षण व्यवस्था लागू हो गई है। मंगलवार से शैक्षणिक संस्थानों में नामांकन यानी कि रजिस्ट्रेशन और पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में बिल के प्रावधान प्रभावी हो जाएंगे। मंगलवार से पहले जो भी रिक्तियों और पदों को भरने के लिए विज्ञापन की अधिसूचना जारी हो चुकी है, उन पर यह बिल प्रभावी नहीं होगा। इस तरह विद्यालय अध्यापकों की चल रही प्रक्रिया प्रभावित नहीं होगी। तो टीआरई टू में पचहत्तर प्रतिशत सीटों को रिजर्व नहीं किया जाएगा, बल्कि पहले जो प्रावधान था साठ प्रतिशत सीटें रिजर्व रहेंगी और चालीस प्रतिशत सीटें ओपन रहेंगी, उसी के अंतर्गत ये भर्ती कंप्लीट कराई जाएगी, जिस प्रकार से नोटिफिकेशन bpsc tre 2 के लिए निकाला गया था। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।